महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव को लेकर राजनीतिक पार्टियों ने रण संभाल लिया है। इधर कांग्रेस में टिकट बंटवारे को लेकर घमासान मचा हुआ है। कांग्रेस नेता संजय निरूपम ने पार्टी के वरिष्ठ नेताओं पर पार्टी को बर्बाद करने का आरोप लगाया है। इतना ही नहीं, उन्होंने कहा कि पार्टी में काम करने वाले अच्छे नेताओं की अनदेखी की जा रही है। संजय निरूपम के आरोप के बाद पार्टी डैमेज कंट्रोल में जुटी ही थी कि फिल्म अभिनेता Sanjay Dutt की बहन और पूर्व सांसद priya dutt पर विधानसभा टिकट बेचने का आरोप लगाया है। साथ ही जिन नेताओं ने आरोप लगाया है उनका कहना है कि priya dutt के भाई Sanjay Dutt के आज भी अंडरवर्ल्ड के साथ संबंध है। कांग्रेस पार्षद brian miranda ने सोनिया गांधी को एक ईमेल के जरिए अपनी शिकायत दर्ज कराई है। अपने शिकायती मेल में मिरांडा ने लिखा है कि priya dutt एक बार फिर 175 कलिंगा विधानसभा का टिकट बेचने में कामयाब रही हैं। इस क्षेत्र से उस जॉर्ज अब्राहम को कांग्रेस पार्टी का उम्मीदवार बनाया गया है जिसने 14 साल पहले निगम का चुनाव जीता था। 2012 से लगातार दो बार के पार्षद मिरांडा ने आरोप लगाया है कि priya dutt ने सिर्फ अपने अहम की वजह से उनको दरकिनार कर दिया है। कांग्रेस नेता ने शिकायती ईमेल में लिखा है कि दत्त साहब के जाने के बाद ये परिवार अपना सम्मान खो चुका है। Sanjay Dutt के आज भी अंडरवर्ल्ड से संबंध है। हालांकि पार्टी की तरफ से इस शिकायत का जवाब नहीं दिया गया है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.